मेरे पैरे देश्वासियों, पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दोर से गुजर रहा है। आम तोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है, तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है। लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है, जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है। जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था, तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे, जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं। पिछले दो महने से हम दिरंतर दुनिया भर से आ रहे, कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है। सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है। लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है, ऐसा लग रहा है। जैसे हम संकर से बचे हुए है, ऐसा लगता है, सब ठीक है। वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने की ये सोच सही नहीं है। इसलिए प्रतेग भारतवासी का सजग रहना, सतक रहना बहुत आवशक है। साथियों, आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देश्वासियों ने निराश नहीं किया है। ये आपके आशिरवात की ताकत है, कि हम सम मिल करके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, प्रयास सफल भी होते हैं। आज मैं आप सभी देश्वासियों से, 130 करोड देश्वासियों से, आप सब से कुछ मांगने आया हूं। मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए, आपका आने वाला कुछ समय चाहिए। मेरे पैरे देश्वासियों, अभी तक विज्ञान कोरोणा महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुझा सका है। और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है। ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़नी बहुत स्वाभाविक है। दुनिया के जिन देशों में कोरोणा का वाईरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है। वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है। इन देशों में सुरुवाती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है। इन देशों में कोरोणा से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है। भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है। हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनोंने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आईसोलेट करके स्थीती को संभाला है। और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है। भारत जैसे एक सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सामने हैं और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश हैं। और हम जैसे देश पर करोणा का ये संकट सामाने बात नहीं है। आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं। तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ये मानना गलत है। और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है। पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतव्यका पालन करेंगे। केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे। आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे। साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है। हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ। हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ। ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है। इस वैश्यक्त महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है। मैं समयता हूँ ये सोच सही नहीं है। ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे। इसलिए मेरा सभी देशवासियों से ये आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ताह तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बाहर निकलें। जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करें। जो सरकारी सेवाओं में हैं, अस्पताल से जुड़े हैं, जनप्रतिनी दी हैं, जो मिडिया कर्मी हैं, इनकी सक्रियता तो आवशक है। लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को, खुद को बाकी भिड़भार से, बाकी समारों से आइसोलेट कर लेना चाहिए। मेरा एक और आग्रह है, कि हमारे परिवार में, जो भी सीनियर सिटिजन्स हो, साट, पैंसट वर्स की आईू के उपर के व्यक्ति हो, वो आने वाले कुछ सब्ता तक, घर से बाहर न निकलें। मैं फिर से आग्रह करता हूँ, साट, पैंसट से उपर की आईू वाले, हमारे सभी परिवार के जन, घर से बाहर न निकलें। हो सकता है कि वर्तमान पीड़ी पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं जो जब छोटा था, उस समय हम अनुभव करते थे, उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी, तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था, शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था, लाइट बंद रखी जाती थी, लोग रात भर चौकी करते थे, और युद्ध ना हो तो भी, साल में एक दो भार तो, वहाँ के जो नगरपाली काएं होती थी, वो जागुरू को करके, ये ब्लेक आउट काएं डिल भी करवाती थी, लोगों का आदद बनी रहे इसके, इसके लिए प्रयास करती थी, और इसलिए मैं आज, प्रतेक देशवासी से, एक और समर्थन माँग रहा हूं, ये हैं, जनता कर्फ्यू, जनता कर्फ्यू, यानि, जनता के लिए, जनता द्वारा, खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, इस रभिबार, यानि, दो दिन के बाद, 22 मार्च को, 22 मार्च रभिबार को, सुबे 7 बजे से, रात 9 बजे तक, सभी देशवास्यों को, जनता कर्फ्यू का पानन करना है, इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान, कोई भी नागरिक, गरों से बाहर न निकले, न सडक पे जाए, न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो, अपने घरों में ही रहे, हाँ, जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं, उनको तो जाना ही पड़ेगा, तो उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है, लेकिन एक नागरिक के नाते, न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं, सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास, हमारे आत्म सैयम, देश हित में करतेवे पालन के संकल्प का, एक मजबूत प्रतीक होगा, 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता, इसके अनुभव, हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे, मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा, कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें, हमारे देश में कई संगठन है, NCC है, NSS है, कई उवा संगठन है, Civil Society है, खेलकुत के संगठन है, कई प्रकार के संगठन है, धार्मिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, सब कोई, सब से मैं अनुरोद करूँगा, कि अभी से लेकर, रविबार तक, इस जमता कर्फ्यू का संदेश, लोगों तक पहुँचाएं, लोगों को जागरुक करें, आप ये भी कर सकते हैं, हर दिन, दस नए लोगों को फोन करके, आप इस वैश्विक महामारी के समद्ध में, नागरिक को करने वाले काम, जनता कर्फ्यू की बात, उनको समझाएं, उनको बताएं, मेरे प्यारे देश्वासियों, ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा, ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिराब, लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है, ये देखने और परेखने का भी समय है, आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ, साथियों, पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में, एरपोर्ट पर, दप्तरों में, सहर की गलियों में, दिन रात काम में जुटे हुए हैं, चाहे डॉक्टर हो, नर्सीज हो, हस्पिटल का स्टाफ हो, सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो, एरलाइन्स के कर्मचारी हो, सरकारी कर्मचारी हो, पुलिस कर्मी हो, मीडिया कर्मी हो, रेल्वे, बस, आटो, रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखे तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकते आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूं कि 22 मार्च रभिवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और दन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड़ सकता है रभिवार को यहने जनता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रभिवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को पांच बजे सायरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देश वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि कि रूटिन चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिल डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आग्रह है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकनॉमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैस्टला लिया है यह टास्क फोर्स सारे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी यह टास्क फोर्स यह भी सुनिश्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर यह महामारी ने देश के मध्यमवर्ख निम्न मध्यमवर्ख और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी क्षति पहुँचाय दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्ख से भी आगर हैं कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता हैं आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर ना आप आएं आपके घर ना आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संबेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद, खाने पिने का सामान, दवाईयां, जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीज़ों की कमी ना हो, इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं ये सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुप से ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग, ये कता ही ठिक नहीं है, उसको न करें साथियों, पिछले दो महिनों में 130 करोड भारतियों ने, देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए, समाज के लिए, देश वासियों से जो बन पड़ा है, हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि, अपने कर्तवियों का, अपने दाइत्वों का, इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ, मैं मानता हूँ, कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अप्फाओं का वातावरन भी प्यता होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देश वास्चियों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्रात्विक्ता देनी है आज देश में केंदर सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है ये आवश्विक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे प्यारे देशवासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्वा आ रहा है ये शक्ति उपासना का पर्वा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्वक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूँगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आग्रह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद